लोकसभा चुनाव से पहले जिस तरीके से ये गठबंधन के लिए बड़ा झटका लगा है कि जो गठबंधन ये कह रहा था कि 2024 के लोकसभा चुनाव में मोदी को उखाड़ फेंकेंगे, वो एक छोटे चुनाव यानी कि मेयर चुनाव में अपनी हार को स्वीकार नहीं कर पा रहा है। और आज जो पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट से बड़ा झटका लगा है आम आदमी पार्टी के लिए, इस पर क्या कहेंगे पत्रकार जी, क्योंकि आम आदमी पार्टी अपनी हार को पचा नहीं पा रही है।
देखिए, आम आदमी पार्टी अपनी आभा खो चुकी है। आम आदमी पार्टी जे, जेल के सलाखों के पीछे जा रही है और ये बुरी तरह से हार गए, चूँकि इनको Congress ने सपोर्ट नहीं किया। इनके यहाँ भी लोगों ने जानबूझ के इनको हराया, चूँकि वो जान गए हैं कि इनका मेयर जीतना ठीक नहीं है और जीत भी नहीं पाएगा। इसके पहले भी नहीं जीत पाया था। हरीश खुराना ने भी इनके लिए बहुत बुरी तरीके से कहा है कि इन्होंने बेइज्जती करा ली, सब ये करा लिया और हाई कोर्ट के ने एक प्रकार से इनके तमाचा मारा। अब आपको बता दें है क्या कि वास्तव में गिरगिट की तरीके रंग बदल रहे थे और इनके लिए बहुत शर्म की बात है कि ये जिस तरह से चुनाव लड़ रहे थे, ये एक्चुअली में इस चक्कर में थे कि हम Congress को बेवकूफ़ बना लें। और हुआ ये है कि आपको बताना इसके पहले जो चुनाव हुआ है, आपको बताना 2021 में, उसमें 35 सदस्य, 35 में आपके 14 सदस्य जीते थे, Congress के 8 थे, मतलब 14 8 अगर आप जोड़ दीजिए तो 22 हो गए। और BJP के 12 थे, एसजीपी का एक था, मतलब BJP के टोटल जाकर के 12 थे और इनके जो थे 22 थे। परंतु जब मतदान हुआ तो आपको ताजुब की बात बता दें, Congress के लोगों ने बाइकॉट कर दिया, एसजीपी ने बाइकॉट कर दिया और कभी भी आपका साथ नहीं दिया। इससे अंदाज़ा लगा लें कि Congress इनके प्रति क्या धारणा रखती थी। दूसरे मतदान में इसके पहले भी इन्हीं के लोगों ने इनको मतदान नहीं किया, बाइकॉट किया। और 2021 से लेके अभी तक इनका मेयर लगातार हर एक कॉन्फिडेंस के अलावा कोई भी रेजोल्यूशन पास होता था तो BJP के फेवर में ज़्यादा वोट पड़ते थे। सामने था, सामने 35 जो सभासद हैं उसमें दूसरे सभासद वो कर जाते थे, बाइकॉट कर जाते। अब इनकी एक और बहुत बड़ी साजिश हो रही जो किसी ने गौर नहीं की। मालूम है आप पार्टी केजरीवाल ने क्या, क्या कहा है कि केंद्र पे आरोप लगाया है, चुनाव आयोग पे आरोप लगाया, चुनाव आयोग के लिए बहुत गंदे शब्द किए, वहाँ के अधिकारियों पे आरोप के अलावा ये कह रहे हैं कि ये लोग इतने भ्रष्ट हैं कि मार्शल लॉ हो सकता है लेकिन ये सत्ता नहीं छोड़ेंगे। ये सेना के लिए कह रहे हैं मार्शल लॉ हो सकता, ये बहुत बड़ी बात। दूसरी राघव चड्ढा क्या कह रहे हैं, ये देशद्रोह का इनकी जो हरकत है वो आर्मी तक को हुसकाने की है, नहीं कहना चाहिए, जो चीज़ इन्हें नहीं कहनी चाहिए। चूंकि जेल जा रहे हैं तो जेल जाने से पहले ये जितने भी षड्यंत्र हैं वो करने पे नहीं चूकेंगे। अब आपको बतलाना है कि इसके अलावा हम जो सबसे मेन बात है, अभी हाई कोर्ट में जब ये गए तो हाई कोर्ट ने इनसे कहा और स्पष्ट कह दिया कि ना हम ये खारिज कर सकते हैं, ना ही इस पे स्टे दे सकते हैं और जो जो काम कर रहे हैं ना उस पर हम बाधा डाल सकते हैं। इन लोगों ने कहा भी, इनके एडवोकेट ने कि साहब उस पर ये करा दीजिए कि किसी भी तरह से ये लोग काम रोक दिया जाए, अभी शपथ न ले पाएँ, ये सब न कर पाए। उन्होंने कहा नहीं, कोई भी प्रोसीडिंग में किसी तरह से। अब ये है कि उन्होंने ये ज़रूर कहा है हाई कोर्ट ने कि इनके मामले जो वहाँ पे हुआ है उसकी प्रोसीडिंग और उसके मुझे कागज़ एविडेंस भेजिए, ये सिर्फ उन्होंने कहा। उस पर भी उनको टाइम दिया है, तीन हफ्ते का टाइम दिया, तीन हफ्ते का टाइम दिया, तीन हफ्ते के अंदर आ, किसी भी केस में न्यायमूर्ति सुधीर सिंह ने स्पष्ट रूप से एक प्रकार से इन लोगों को करारा तमाचा पड़ा है जो ये चाह रहे थे किसी तरह से स्टे लेकर के शपथ ग्रहण।
पत्रकार जी, जब हाईकोर्ट ने स्टे लगाने से मना कर दिया है और उन्होंने तीन हफ्ते का समय दिया है यूनियन टेरिटरी को, और उन्होंने कहा है कि यूटी जो है, जो यूटी प्रशासन है वो हमें तीन हफ्तों में पूरी जानकारी भेजे, अपना जवाब दे, तो फिर आखिरकार आम आदमी पार्टी के द्वारा सुप्रीम कोर्ट का जाना, दरवाजा खटखटाना, वहां जाकर गिड़गिड़ाने से क्या चीजें बदल जाएंगी? क्या सुप्रीम कोर्ट जो है वो उस मामले को किस तरीके से देखने वाला है? जिस तरीके से आरोप लगाए जा रहे हैं कि BJP ने धांधली की है, उसका सबूत क्या है? सिर्फ एक वीडियो दिखाकर जो है वो लगातार आरोप लगाए जा रहे हैं, और वो वीडियो भी बाद का है जब बैलेट पेपर को सबमिट कर रहे थे।
हाँ देखिए, आपको एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं कि इस पे बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी ये कर रही है आप पार्टी और इनकी एक योजनाबद्ध तरीके से ये इनकी कॉन्स्पिरेसी हमेशा रही है। सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे, कोर्ट का एक बहुत क्लियर कट है, वो चुनाव आयोग से एडवाइस ज़रूर लेते हैं, चुनाव आयोग का व्यू ज़रूर सुनते हैं। चूँकि आयोग ने बाकायदे वहाँ पे चुनाव कराया, वहाँ पे अफसर बैठे, उनके वोट पड़े। इसके अलावा एक और हरकत हुई है जो ये दिखला रहे हैं वो गलत है। अनिल मैसी का जिसको दिखला रहे हैं, अनिल मैसी को इन सब लोगों ने मिल करके उस पर प्रोसाइडिंग ऑफिसर पे रखा था। दूसरी आपको बता रहे हैं वहाँ पे और अधिकारी थे, आपके लोग वहाँ पर मेज में कूदे हैं, आपके लोग मेज में कूदे हैं, उन्होंने मतपत्र छीने हैं और भागे हैं। मार्शल ने पकड़ा है, पकड़ के उन लोगों से मतपत्र लिया, ये सारा वीडियो में है। इनको मार्शल, ये लोग वहाँ पे मतलब बदतमीजी कर रहे थे और जो ये कह रहे हैं इनको बुलाया नहीं गया, ये सब लोग बुलाए गए थे। ये क्या चाह रहे थे, खुद काउंटिंग करें, तो खुद काउंटिंग कभी भी प्रत्याशी के एजेंट नहीं कर सकते हैं। सामने अधिकारी बैठते हैं, वो काउंटिंग करते हैं, वो मतपत्र दिखाते हैं, इन लोगों को मतपत्र दिखाया गया। यहाँ पर सिर्फ इनका झूठ का फंडा है और इनका बेस शुरू से रहा कि हमेशा ही इन्होंने हर चीज़ में झूठ बोला, इस पर भी झूठ बोला बोला है। और जब ये हाई कोर्ट में गए थे तो वहाँ पे न्यायमूर्ति सुधीर सिंह जी के सामने जब इन लोगों ने अपनी बात कही तो जितनी भी इन्होंने बात कही सब उन्होंने नज़रअंदाज की। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि स्ट्रांग रूम में जो सेफ रखा हुआ है उसको भेज दीजिए, वो भी उसमें साफ है, मतपत्र साफ है। और इनके उसमें ये पहला चांस है, इसके पहले भी चांस हुआ है इस तरह का, और इन्हीं के उससे हुआ है। और ये लेके क्यों भागे थे, परंतु ये चीज़ नहीं बतला रहे हैं। और इनको जो उसने मार्शल ने बड़ी बुरी तरीके से पकड़ा जब ये लोग मतपत्र लेके भागे वहाँ पे मारपीट का, तो एक योजनाबद्ध तरीके से ये जो कर रहे हैं ये गलत ढंग से कर रहे हैं और ये इस पे सफल नहीं होंगे।
सवाल तो ये भी उठ रहे हैं कि जिस तरीके से जो आठ वोट इनवैलिड हुए हैं उसमें जो है वो Congress के नेताओं ने अच्छी तरीके से जो है वो पेपर नहीं भरा था, इसके कारण जो है वो वोट इनवैलिड हुए हैं। फिर इस पूरे मामले में एक छोटे चुनाव यानी मेयर को लेकर इतना ज़्यादा हंगामा क्यों हो रहा है सर? क्योंकि हमेशा कभी जब जीत जाए तो ये कहा जाता है कि ईवीएम खराब है, और आज अगर मेयर चुनाव को लेकर बात आ रही है तो प्रोसाइडिंग ऑफिसर को लेकर जो है वो आरोप लगाए जा रहे हैं।
देखिए, इनका ये है कि अगर ये अभी हार गए तो इसके पहले भी 21 से अभी तक क्यों हार रहे थे? वहाँ पे एक एक रेजोल्यूशन में मतदान होता है, कोई भी नियम होता है तो उसमें मतदान होता। तो होता क्या था, Congress के लोग तुरंत ही हटके चले जाते थे, इनके भी कुछ मतदान नहीं करते थे, सामने तो सामने खड़े होते थे, 35 आदमी कितने होते हैं आप समझ लीजिए, इनके सामने खड़े होते थे, इन्हीं के होते। असल में इन्होंने Congress के साथ गद्दारी की, उन्होंने Congress ने इनके साथ। हुआ यह है कि जिस समय अध्यक्ष का मतदान हुआ तो इन्होंने महसूस कर लिया कि हमारे कुछ लोगों ने जानबूझ के गद्दारी की और Congress ने, Congress का सीनियर डिप्टी मेयर, डिप्टी मेयर था और डिप्टी मेयर सेकंड नंबर का था, तो दोनों में आप वालों ने मतदान नहीं किया। तो इन लोगों ने आपस में आज तक का रिकॉर्ड रहा कि आप पार्टी ने किसी भी पार्टी को कॉपरेट या सपोर्ट नहीं किया है, समर्थन लिया है, काम लिया है, किसी के उस पे आज तक का रिकॉर्ड है कि आपने कभी भी नहीं किया।
तो पत्रकार जी, ये BJP के लिए कितनी बड़ी जीत है कि हाई कोर्ट में आम आदमी पार्टी के लिए तो बड़ा झटका लग गया, और वहाँ ये भी कहा गया कि जो मेयर बने हैं वो अभी मेयर बने रहेंगे। जिस तरीके से लगातार मेयर को हटाने की बात की जा रही थी और ये कहा जा रहा है कि चुनाव फिर से हो, पर इस पर तो पूरी तरीके से बड़ा झटका देते हुए नकार दिया है हाई कोर्ट ने।
देखिए, हाई कोर्ट ने नकार दिया, जनता ने नकार दिया, इनके प्रतिनिधियों ने नकार दिया। चंडीगढ़ में इनका बहुत ज़बरदस्त विरोध है, ये जिन सिद्धांतों को लेकर के आए थे हैं। दूसरी बात आपको बतला देना है कि लोकसभा में 2024 में बहुत साफ है, जब ये जरा सा चुनाव नहीं जीत पा रहे हैं, आपसे इनके लोग वोट नहीं दे रहे हैं, तो ये लोकसभा में क्या है, लोकसभा में बहुत बुरी इनकी हालत होगी। ये अभी सदन में हारे, आप समझ लीजिए ये लगातार हार रहे हैं, हाई कोर्ट जा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, इनके सारे लोग जेल में हैं, सलाखों। मैं आपको बता रहा हूँ, अब जो पोजीशन आगे आने वाली है उस पर ये लोग कहीं पे सदन पे किसी में नहीं पहुँच पाएंगे, ये सलाखों के पीछे जाएंगे, इनकी पूरी पार्टी सीज होगी, इनकी होशियारी की वजह से, इनके सयानेपन की वजह से।
बहुत बहुत धन्यवाद पत्रकार जी।